अजमेर के ज्ञान विहार इलाके में बदमाशों ने घर के छत पर लगे गेट को तोड़कर हजारों रुपए की नकदी के साथ ही लाखों रुपए के सोने चांदी के जेवर भी चोरी कर लिए। पीड़ित परिवार ने इस संबंध में कृष्णगंज थाने में रिपोर्ट दर्ज करवाई है। पुलिस मामले की तफ्तीश में जुटी है। अजमेर के ज्ञान विहार इलाके में रहने वाले हिमांशु राठौड़ की ओर से थाने में शिकायत दर्ज करवाई गई कि वह जयपुर गए हुए थे। इस दौरान उन्हें पड़ोसियों से सूचना मिली कि उनके घर में चोरी की वारदात को अंजाम दिया गया है और सारा सामान बिखरा हुआ है। इसके बाद उन्होंने पड़ोसियों को अंदर भेजा और इस मामले की जानकारी ली और उसके बाद खुद वह अजमेर पहुंचे तो छत के रास्ते से बदमाश गेट तोड़कर अंदर घुसे और अलमारी में रखी पंद्रह से बीस हजार की नकदी और पंद्रह तोला सोना, आधा किलो चांदी के साथ ही कीमती घड़ियां और कीमती सामान को लेकर बदमाश फरार हो गए। इस मामले में पीड़ित ने थाने में रिपोर्ट दर्ज करवाई है। पुलिस ने मौका मुअय्यन करते हुए जानकारी जुटाना शुरू कर दिया है। साथ ही आसपास में लगे सीसीटीवी फुटेज भी खंगाले जा रहे हैं।
अपना मकान है और क्या वारदात हुई है और क्या सूचना मिली है?
भैया हमारा घर ज्ञान विहार कॉलोनी में है।
जी।
हमें पड़ोसी से सूचना मिली थी कि आपका ऊपर वाला दरवाज़ा टूटा हुआ है। तो आंटी ने फिर आके चेक किया तो सारा सामान इधर उधर था। तो आंटी ने भैया के पापा को कॉल किया कि ऐसे ऐसे घर में हुआ है आपके। तो मैं और मेरे बड़े भैया जयपुर से अजमेर आए और चेक किया घर को तो सारा सामान इधर उधर था। कपड़े, ज्वेलरी, सोने की चेन, सब कुछ चांदी वांदी तो वो सब कुछ ले गए थे।
जी।
और उसके बाद चेक किया वॉचेस वगैरह, नल वल, मशीन वगैरह सब कुछ वो उठा के ले गए थे और ऊपर का दरवाज़ा टूटा हुआ था।
जी। इसको लेकर शिकायत दी है?
इसको लेकर शिकायत रही है भैया।
किशनगंज
क्या?
किशनगंज थाने।
समझा नहीं क्या बोल रहे हो आप?
जी भैया।
हाँ भैया, हमने थाने में रिपोर्ट की थी, एफ़ आई आर दर्ज की थी कल।
हम्म।
तो पुलिस वाला आके चेक किए थे कि कैसा क्या था। उन मैं सामान में गया था, सोना था थोड़ा बहुत, पाँच छः पाँच छः तोला सोना था,
क्या क्या गया है सामान में? हम्म।
चांदी थी, वो छोटा मोटा सामान था, वॉचेस वगैरह थी महंगी एक्सपेंसिव वॉचेस, वो सब कुछ ले गए वो।